आपके लिए कुछ previous year exam में आया हुए idioms के question लेकर आया हूँ जैसा कि आप देख पारे हैं ये question CGL 2021 में afternoon shift में आया हुआ है तो चलिए start करते है एपल ओफ वन्स इज एपल ओफ वन्स इए देखिए ये question बहुत exam में आया हुआ है बहुत exam में question आपको देखने को मिला मिला होगा और मिलेगा आगे भी तो हमें बताना है कि एपल ओफ वन्स इए तो idiom है इसका कौन सा answer होगा कौन सा इसका अर्थ होगा पहला option है someone who play all sports B option is someone with great respect C option is someone very precious or dear fourth option है D someone who behave courteously तो हमें बताना है कि कौन सा option इसका answer होगा देखिए एपल ओफ वन्स इए का मतलब होता है someone very precious or dear तो इसका answer C होगा जैसे मैं कहूं अक्से इस दी एपल ओफ हीज फादर्स इए अक्से इस दी एपल ओफ हीज फादर्स इए इसका answer नमें में इससे means अक्से ए अपने पिता की अंखों का तारा है बहुत जड़ा है बहुत ज़दा अपने पिता के लिए कीमती है तो देखिए आंसर होगा कौन सा इसका अर्थ होगा option A है to be exalted option B है to be jealous option C है to great depth and option D है to perfection देख ये to the nines का अर्थ होता है to perfection means बिल्कुल perfect होना बिल्कुल सही होना for example राहूल is dressed to the nine for the party राहूल ने perfect dress पहरी हुई है party के लिए तो to the nines का means होना to the perfect होना तो इसका answer होगा वो क्या हो जाएगा D option इसका answer हो जाएगा तो देखिए friends अगला जो हमारा question number 11 है at the 11th or at the 11th or का हमें क्या बताना है इडियम बताना है देखिए यहाँ पर होवर को हम होवर ना बोलकर और बोलें क्योंकि है इसमें silent है तो और होगा एट इलेवन और तो हमें बताना कि कौन सा इडियम इसका answer होगा option a at 11 am होगा option b at 11 pm होगा option c at the very last minute होगा या option d one hour before midnight होगा तो देखिए इडियम at the 11th or का जो आंसर होगा वो होता है at the very last minute बिल्कुल अंतिम शंड पर बिल्कुल अंतिम समय के ऊपर जैसे आई टोल्ड किसन to change his habit of finishing every project at the 11th hour मैंने किसन से का आपको अपनी आदत बदलनी सहिए कि आप अपने प्रतेक प्रोजेक्ट को लास्ट समय पर पूरा करते हो तो at the event at the 11th और का मीज होता है last minute पर बिल्कुल अंतिम शंड पर अंतिम शमय पर तो इसका आंसर हो जाएगा सी तो चलिए फ्रेंड्स अगला क्यूशन देखते हैं क्यूशन नमबर 12 है ए स्टॉर्म इन ए टीए कप ए स्टॉर्म इन ए टीए कप का हमें बताना है कि कौन सा इडियम इसका आंसर होगा को इस इडियम का कौन सा अर्थ होगा कौन सा ओप्शन इसका आंसर होगा पहला ओप्शन है अन्नेसेसरी टेंशन दूसरा ओप्शन भी है डिस अरेंजिंग दी कटलरी तीसरा ओप्शन सी है लोट ओफ फस देट विल सून भी फॉर्गेट एंड चोथा option D है A sudden storm during TA time देखिए A storm in a TA cup मीस होता है छोटी छोटी बात का बतंगड बना देना को हम क्या बोलते हैं A storm in a TA cup तो इसका answer C हो जाएगा lot of us that will soon be forget तो इसका answer क्या होगा C तो चलिए friends अगला question देखती है, question number 13 है pipe dream pipe dream का हमें बताना है कि कौन सा option इसका answer होगा A option A dream or idea that is loudly proclaimed B option है A dream or idea that is nearly accomplished C option है A dream or idea that is unlikely to happen D option है A dream or idea that keeps getting तो देखिए friends pipe dream का मतलब होता है एसे dream जिनका पूरा होना संभव नहीं है तो इसका answer हो जाएगा C option इसका answer हो जाएगा A dream or idea that is unlikely to happen जैसे मैं कहूं It is a pipe dream if you think a donkey can defeat a loin in the fight यह एक संभव बात होगी अगर आप ऐसे सोचते हो कि एक जो डंकी होता है कुता होता है जो डंकी होता है गदा होता है वो एक लोएन होता है सेर को कि अगर defeat कर दे तो यह बात assemble हो है तो इसका answer क्या हो जाएगा C option इसका answer हो जाएगा तो देखिए friends अगला हमारा जो question number 14 है हर्कुलीन टास्क हर्कुलीन टास्क इडियम का हमें बताना है कि कौन सा option इसका answer होगा पहला option है A job that only weak people are assigned B option है A job that makes everyone feel proud C option है A job that requires a lot of talking and information D C option है A job that requires a large amount of physical strength देखिए friends A हर्कुलीन टास्क means होता है कठीन कार है बहुत मुश्किल से होने वाला कारी है तो जो मुश्किल से कारे होगा उसके लिए strength की जूरुत होती है तो इसका answer A हो जाएगा A job that requires a large amount of physical strength तो इसका answer D हो जाएगा तो देखिए friends अगला हमारा question number 15 है speak and span speak and span idiom का हमें बताना है की कौन सा option इसका answer होगा पहला option है far and near दूसरा option B है noisy and loud तीसरा option C है fast and efficient चोथा option D है neat and clean तो देखिए speak and span means होता है साफ सुत्रा स्वेच तो इसका answer D हो जाएगा net and clean net and clean means होता है साफ सुत्रा स्वेच जैसे मैं कहूं my house is so speak and span that you will hardly find anything untidy मेरा house इतना स्वेच और साफ सुत्रा और व्यवस्तित है कि आप मुश्किल से कुछ मेरे house में पाऊगी कि जो untidy हो गंदी चीज हो कुछ से अस्वेच चीज हो तो इसका answer क्या हो जाएगा D option इसका answer हो जाएगा neat and clean तो चलिए friends अगला question देखते है question number 16 है go easy on something go easy on something idiom का हमें बताना है कि कौन सा इसका answer होगा A option fill once plate easily होगा या फिर B option use only a small amount of होगा या C option take as much as one want होगा या D option it slowly and liberally होगा तो देखिए idiom go easy on something का जो answer होगा वो होगा B option use only a small amount use only a small amount इसका answer हो जाएगा तो चलिए friends अगला हमारा question number 17 है pet on the back pet on the back idiom का हमें बताना है कि कौन सा option answer होगा पहला option है friendly tap to push someone दूसरा option B है prize or approval for doing something good दीसरा option C है good message for acne and pants चोथा option है D mild form of mild form of disapproval or blame तो देखिए pet on the back means होता है खोसला बढ़ाना साबाशी देना जैसे मैं कहूँ I got a pet on the back from my father for scoring good marks in exam जैसे मेरे फादर ने मेरा होसला बढ़ाया काफी जम मुझे exam में अच्छे marks मिले तो होसला बढ़ाना या सबाशी देना होता है pet on the back means तो जो जो इसका answer होगा वो हो जाएगा B answer हो जाएगा इसका B option इसका answer होगा prize और approval for doing something good तो चलिए फ्रेंड्स अगला क्यूशन देखते हैं क्यूशन नमबर 18 wild ghost chase wild ghost chase का हमें बताना है कि कौन सा option इसका answer होगा a option है a safari to spot rare animals b option है a long search for hidden prey c option है a worthless hunt or chase and d option है going to watch uncommon birds तो देखिये friends wild ghost chase means होता है निर्थक प्रयास worthless effort तो देखिये तो इसका answer हो जाएगा a worthless hunt or chase c option इसका answer हो जाएगा for example rahul looking for his lost phone may be on a wild ghost chase या राहूल का अपना lost phone को ढूंड रहा है यह हो सकता है उसका निर्थक प्रयास हो उसको phone ना मिले wild ghost chase means होता है निर्थक प्रयास useless effort बोलते हैं हम इसको तो c option इसका answer हो जाएगा तो चलिए friends अगला question देखते है question number 19 है a kick in the teeth a kick in the teeth का idiom का हमें बताना है कि कौन सा option इसका answer होगा पहला option a है severe tooth as a b option है a grave setback c option है removing tooth cavities and d option है hitting someone hard तो देखिये friends a kick in the teeth means होता है जबर्जस जटका a great setback or a grave setback for example losing my job after my car broke down was a real kick in the teeth for me so a kick in the teeth means होता है जबर्जस जटका जोरदार जटका a grave setback तो इसका answer B हो जाएगा a grave setback जबर्जस